तो आप सभी का में चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है तो फ्रेंड्स बहुत जादा ठंड जो है अब बढ़ चुकी है तो उसको देखते हुए मैं आज आज आपके लिए एक पराठे की ऐसी रेसिपी लेकर आईगू जो आपको ठंड से तो बचाएगी ही साथ में बहुत जादा हैल्दी भी और टेस्टी भी लगने वाली है तो आज में लाई हूँ आप सभी के लिए सत्तू के पराठे ये पराठे प्रोटीन से भरपूर होते हैं और आपकी हैल्दिक लिए भी बहुत अच्छे होते हैं तो इस विंटर आप ये वाले पराठे ट्राए करो यकी जार उसमें आपको डाले हैं ये चने अब आप चाहें तो बाजार में रेडिमेट सत्तू भी मिलता है और ये चने भी मिलते हैं तो मैं तो मोस्ली इन चनों को लाकर पीस कर तभी पराठे पनाना पसंद करती हूं क्योंकि मुझे वो जादा बैस्ट लगता है मैंने यहां आपे फांडर इसका एक फाइन पावडर बनाकर जो है तीयार कर लिया है यह फाइन पावड आप चाहें तो थोड़ा सा धर्दरा या फिर बिल्कूल इसे पीसने की बाद हमें इसको रखना है और यहां पर मैंने बिना छिल्कों को उतारे इसको पीस आहें अब यहां पर मैंने लिया है MIXING BOWL, इसमें घृष कर रखे थे वो डाल देने हैं मैंने यहां पर एक इंच खा अध्रग का टुक्रा लिए था जिसां है वह धूंग का प्रौण ऐसे साथ में आधी पयाल लिया एन्ग आपर इनमिलियुक्त ऑड़िक स्वारिक काट रूई डमिल पीचते हों सबस्ट Unless बॉल्कुल बारीक काटे इसां के पराथे चांधे सार म हो आप वह भी डाल सकते हैं क्योंकि इसमें जो अचार में जो बहुत सारे मसाला डालते है। असका फ्लेवर्ड जो इसमें आता है नाय सत्तु के पराथों में बहुत ही जादा टेस्ट लगते है। उसके बाद डाला मैंने स्वादलुसा नमक, धनिया पौडर, मिर्ची पौडर और साथ मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा गी, अगर आपके पास यहाँ पर सरसो का तेल हो तो वह आप जरूर डाले, मेरे पास नहीं था ही जिस वज़े से मैं इसमें थोड़ा सा गी डाला है, आ आप चाहें तो इसे सूखा ऐसे ही भर सकते हैं, पर मुझे जो है इसका एक डो बना कर भनने में जादा आसानी लगती है, आप मेरे तरीके से एक बार बना कर देखिएगा, तो इसको न मैं इस तरह से गून लूँगी थोड़ा पाई डाल करके, आप चाहें तो इसी स्टे बना कर रख दूँगी, और यहां दूसरी तरह हमने आटे को जो है थोड़ा सा नमक और जो है थोड़ा सा घी डाल कर अच्छे से गून लिया था, चलिए हमारी सारी बॉल्स जो है बनकर त्यार हो गई है, और यह आटा भी हमारा इदर सेट हो चुका है, आटे का जो डो है वो हमें बहुत सॉफ्ट लगाना है, बिल्कुल हाड नहीं रखना नहीं, तो आपके पराठे जो है बेलतवक्त इसमें प्रेशर लगेगा जिसे फट सकते हैं, तो यहां पर मैं एक बरी में जितनी लोईयां भी होंगी, वो भी बना कर कर त्यार कर लूँगी, तो यहां प दिया है, अब यहां पर जो है हमने आटे की गोली जो बना कर रखे थी उसको बीच में रखना है, और इस तरह से उंगलियों की मदद से इसको लॉक करते वे चले जाना है, अब यहां पर इसको लॉक करने के में पाद दो तरीके हैं, जो भी आटा देख रहे हैं आप उपर इसे आप चाहें तो निकाल कर हटा सकते हैं, या तो फिर राउंड करकर इसी में अंदर प्रेस करके दबा सकते हैं, तो मैंने यहां पर आटा नहीं निकाला है, मैं इसको ऐसी करके अब इसे बेलूँगी, तो बेलने के लिए आपको बहुत हलकी हाथों का इस्तमाल करना है बहुत जादा इसको प्रेशर दे के नहीं बेलना है किसी भी प्राठे को आप बेलें तो उसमें प्रेशर ना लगाएं उसमें हलके आतों से उसको बेलें तो यहाँ पर पहले मैं अपना प्राठा बेल करके त्यार कर लेती हूं तो देखें मेरा एक पराठा इस तरह से बिलकर के त्यारे चलिए, अब इसको सेकने के प्रॉसेस पे चलते हैं अब यहाँ पर पराठे को जो है आपको medium flame पर ही cook करना है अगर आप इसे slow flame पर cook करेंगे तो यह थोड़ा सा hard हो जाएगा और अगर आप इसे high flame पर cook करेंगे तो यह उपर से पक जाएगा और अंदर से कच्चा रह सकता है तो इसके लिए आपको इसमें medium flame का इस्तमाल करना है तो देखिए मेरा जो पराठा है वो एक तरफ से गोल्डन कर उस पे आ गया था और दूसरे तरफ भी आ गया था तो मैंने दुरों तरफ जो है इसको अच्छे से तेल लगा लिया अब यहाँ पर आप ऑईल बटर घी जो भी खाते हो आप वो इस्तमाल कर लेना और इसको अच पराठा बहुत जादा अच्छा रहें और इसी तरह से अपने बाकी के पराठा को भी सेक लोंगी तो आई होप आपको यह वीडियो बहुत सादा पसंद आया होगा तो इसी तरह की वीडियो देखने के चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बहुत इंटरस्टिंग वीडियो म बेचला पर आएंगी तो मेरे चैनल पर बहुत सारे पराठा के वीडियो अप्लोड़ेड आलू के पराठे दही के पराठे गोबी के पराठो और गोबी के पराठो को इतना सारा प्यार देने के आप सभी कब बहुत बहुत शोक्त और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भ पूल भी रहे हैं तो आप इस विंटर इसको जरूरा एक प्राठा जो है मैं आपको काट कर दिखा रहे हुए यहां पर कि इसमें कितनी अच्छी स्टफिंग फेल होई है तो देखें यह कहीं से भी आपको खाली प्राठा नहीं रगने वाला और यह मसालेदार और यह काफी ज्यादा टेस्टी भी लगेगा चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपे के साथ अब तक क्लिए बबाए और हाँ वीडियो को यहां तक देख लिया है तो थैंक्स पर वाचिंग